राज़ेपाल ने किया कुफरी तालाब पुनरुधार कार्यों का लोकारपण भारत की सीमाओं की रक्षा के साथ भार्जियों सेना आपता प्रबंदन पर्यापरण सरक्षन और अन्योगती विदियों में जिस उतकरिष्टा के साथ कारयों कर रही है उस पर हम सभी को गर्व है राजपाल श्रमला के निकट कुफरी में प्रादेश क सेना के प्लैटिनम जेंति समहरों के अफसर पर सेना द्वारा किये गए कुफरी तलाब के पुनरुधार के लोकार पन अफसर पर बोल रही थे उन्होंने कहा कि इस वर्ष प्रादेशुक सेना राष्टो की सेवा के 75 वर्ष पूरे होने पर प्लैटिनम जूबली मना रहा है अपनी उत्पत्ती से लेकर अभी तक प्रादेशुक सेना भार्तियों सेना के एक अंग के रूप में उलेखनी उकार्य कर रही है और राष्टो निर्मान में अपना बहुमुलियो योगदान दे रही है आज मुझे लगता है कि एक महत्वपूर कार्ज के लिए में आया आज इसका लोकारपड हुआ है गाओं सबको समर्पित किया गया है इस नुति में सभी शेना के जवानों को भी इसके लिए बधाई देना चाहूंगा और ये कोर हिमाचल में ब्रिक्षारोपड में लगा हुआ है हिमाचल को और अधिक ब्रिक्षों की आवशक्ता भी है जिस प्रकार से परियावरण में परिवर्तन हुआ है आज सिम्ला वो सिम्ला नहीं रहा गया है गर्मी वहाँ भी अब पड़ रही है इस नते आज बहुत आवशक है कि हम सभी लोगों को इस पर विचार किया जाए कि किस तरह से हम ब्रिक्षों का सनरच्षड करें और ब्रिक्षड को लगाने का काम करें जल सनरच्षड भी उसके लिए आवशक है जो यहां तिक रहा है साथ ही साथ दो अक्टूबर तक शुक्षता का कार्ज काम है जिसको 2014 में प्रधानमंत्री श्री नर्यन मोदी जी ने लाल किले से कहा था और तब लोगों ने कहा था कि प्रधानमंत्री सफाई की बात करते हैं लेकिन आज देश में बच्चों ने उसको अपना लिया है और बच्चे स्वयंग शुक्षता को ध्यानमे रख करके कर रहे हैं आप लोगों के माध्यम से भी मैं जरूर यह कहना चाहूंगा कि शुक्षता के प्रतिविशेस ध्यान दिया जाए जल के संरक्षड के प्रतिविशेस ध्यान दिया जाए और बनी करल को और अधिक हैक्टेयर में बढ़ाने का काम किया जाए आज के इस कार्जकम में यही बहुत महत अपूर था